हेलो दोस्तो एक बार फ्री से स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में आपका दोस्तो आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे ज़्यदा दस महेंगी कारों के बारे में जिनके नाम साइज आपने शूने होंगे या फिर उनके गूड लुक्स आपने देखे होंगे दोस्तो दोस्तो दुनिया में महांगे शुक पालने वाले लोगों की कमी नहीं है लेकिन क्या होता है कि कुछ लोग जो होते हैं वो महांगे घर खरीते हैं कुछ लोग होते हैं जो महांगे गाडिया खरीते हैं यहाँ पर आज हम बात करेंगे दोस्तो गाडियों की और गाडियों क में दूस्तों यह 100 km प्रती गंटे की स्पीड पर आ जाती है । वह है टोटल 7,50,816 रूपई है जो कि आपको अंधर रोड मिल जाएगी दोस्तों और इंडिया में यह कार है बहुत कम अवलेबल होती है लेकिन अवलेबल जरूर होती है दोस्तों यहँगे शोक वाले पार लोग के लिए कोई कमी नहीं होती इस चीज़ों के बारे में तो दोस्तों ये आती है हमारे 10 वे नमबर पर देनवा की ST1 कार दोस्तों 9 नमबर पर आती है फरारी महंगी कारों की बात हो और फरारी का नाम ना ऐसा तो होई नहीं सकता दोस्तों इतली की कम्पणी फरारी दूंजय की सबसे हाइ स्पीड और स्टाلفस सूपर कार बनाने के लिए इतनी मश्यूर है धोस्तो कि कि इसके काफी जाधा आप मॉडल है मार्केट में और बात की जाए इस फरारी कम्पणी की कार ला फरायरी की वे इसके दो दर्वाजे मिलेंगे दोस्तों आपको ये तीन सेकंड में 60 मील प्रती गंटे की रफतार पकड़ लेती है दोस्तों साथ में ला फरायरी की करबात की जाए तो 1.4 मिलियन डॉलर की ये है अगर अपने इंडियन का करेंसी में अगर इसके बात की ज दोस्तों इसी किसे दोस्तों आगे बढ़ते हैं और हम आपको बता देते हैं कि आठव पाइदन पर आती है दोस्तों पेकानी वायरे इटली की कमपनी की वायरे कार बनाती है दोस्तों ये कार जो होती है दोस्तों वो फेरारी के बराबर की मानी जाती है दोस्तों इस कार का काफी जयादा है दोस्तों और ये दिखने में भी इतनी स्टाइलिश है दोस्तों किमेहंगी जो कार है बहुत ही खुप सूरत का है हमने कई बार जेमस बोन की फिल्म बी ये कार दोस्तो देख चुके है जेमस बोन में फिल्म जो एक्सीन मार्टीन है दोस्तो उन्होंने काफ़ Yaz जादा इस कार के अंदर स्टंट किये हुए Teraz के बारे में बधाये भी है दोस्तो यह आती है दोस्तों और यह जो कार है दोस्तों 3.5 सेकेंड में 60 मिल जो स्पीड है इसकी प्रति घंटे के हिसाब से वो पकड़ लेती है साथ में यह जो कार है दोस्तों इसकी टोटल कीमत है वो है 4 सब्सक्राइब करते हैं तो मुंबई में किसी पॉलिश के और आलिशान घर या फिर गाड़ी दोनों थरीच सकते हैं दोस्तों अगर लेकिन बात की जाए को निग्जों वन कार के बारे में तो आपका पता तो दो मिलियन की यह जो कार है दोस्तों वह सिर्फ दो दर्वाजों के साथ अबलेबल है उसके साथ यगर बात की जाए इसके लुक्स के बारे में तो आपको बतां देता हूं कि जो स्विधन कंपणी जो कनीक जिराा है दोस्तों वह और आती है इसके बाद का भी पता नहीं चला है दोस्तों लेकिन ये सूपर कार जो है उसके साथ-साथ इसका सूपर दाम भी है दोस्तों इस कार की जो टोटल कीमत है वो है 2.5 मिलियन डॉलर यानि कि अगर इंडियन करिंसी में इसको बदला जाए तो मैं बता दू आपको 16,29,35,000 रुपई की दोस्तों ये कार पड़ती है साथ में कार के साथ-साथ ये कार जो है वो इंडिया में बहुत कम लोगों के पास अवलेबल होती है और उसके साथ दोस्तों ये है कि इसके स्टैलिस की बात की जाए तो काफ़ी जदा इसका look like लगजरी कारों में आता है दोस्तो गर बात की जाए King of the car की तो मैं आपको बाता दाँ इसमें आधी है Mansour Weaver की Bugatti Virona दोस्तो Bugatti Virona भारत में एक जाना माना नाम है दोस्तो कफिता दा वर्ल्ड पोपुलर भी है भारत में तमाम फिल्मी इस सारे के बास Bugatti Virona की गाइडिया दोस्तो अवलेबल ही है शारू खान के फिल्म डोन में ये दोस्तो ये चलाई थी उसने उसके साथी वॉक्स विंगन की कंपनी जो है ये कार मान सरे पसें Bugatti Virona जिसकी टोटल जो कीमा थे दोस्तो वो है 3.4 मिलियन डोलर की अगर इसे इंडियन रूपों में बदला जाए तो 22,15,000,000,000 रूपे की दोस्तो ये इंडियन प्राइज में फड़ती है दोस्तो इसके साथी दोस्तो गर आगे बढ़ते हैं तो मैं आपका बता दू Lycan Hyper Sports की आम बात करेंगे दोस्तो Lycan Hyper Sports जो एक कार है दोस्तो वो काफी साधा Leblon की कंपनी है उसकी कार है उसके अलावे दोस्तो अगर बात की जाए इसके प्रोडेक्शन बेड़ दूबे की तो इसमें दो दर्वाजे आपको मिल जाएंगे दोस्तो साथ में इसकी कार की जो टोटल कुइमत है वो बुकाती विरोण की कीमत के बराबर है यानि कि 3.4 मिलियन डोलर इसके खामेश गया दोस्तो आई होब कि दोस्तो आपने अगर नहीं देखी हो तो प्लीज मूवी का रिव्यू देख लीजे या फिर इस कार को डारेक्ट आप Google पर सर्च कर सकते हैं उस बार इस पर लुक देदी आपको बहुत ज़्यादा डिलेशिस लगेगा दोस्तो दोस्तो बात करते हैं लेबोगनी वेननों की सुपरकार की लिस्ट में इस कार का नाम आया या ना एसा कभी होई नी सकता है दोस्तो इटली की कार लेबोगनी आट लोगों के बाद काफी ज़्यादा फेमस है और दूसरी चीज़ यह है दोस्तो की इसमें Need for Speed जैसे High Definition गेम हो गए या फिर गेम हो गेम इसमें स्पोर्ट के सारे ज़्यादा इसमें इसकार का यूज किया गया है और इस कीमत की इसकी बात करें दोस्तो तो इसकी कीमत है 4.8 जिया दोस्तो अगर इंडियन करेंसी में बात करें तो 29 करोड 32 लाग यानि की 84,000 रुपए आपको इसके लिए चुकाने पड़ेंगी दोस्तो तो बात करते है सबसे नमबर वन पाइदान की तो इस लिस्ट में सबसे नमबर वन पाइदान पर आती है वो है के निक जग की CC Superstar की कार है दोस्तो यह चो काफी सदा हो है और उसके साथ में अकर इसके डूर की बात की जाएनगी आपको डबल दूर मिल जाएगा उसके आसाथ-साथ इसकी कीमत है मार्केट में वो होगी इसको 4.8 सोर॥ 1.18य7,000 रुपए जिया है दोस्तो इतने परेसे वो रख अपने अरजिस्तान में या फिर बात की जाए अपने इंडिया के पास इतने पेसे होना बिल्कूली मतलब एक अश्मिस में यह बात है कि कोई अगर बंदा अगर लेक भी आता है यह कार तो उसको 28 करोर रुपे 27,000 रुपे उसको देने पड़ते हैं दोस्तों काफि सोच समझ के दोस्तों यह कार उनको लेनी पड़ेगी लेकिन बात करें अगर अपनी सिग्मेंट के बारे में तो वर्ड में काफि साथा पेसा है दोस्तों साथ में जूसरी चीज यह है हमारे इस लिस्ट में यह कार नमबर वन पर आती है दोस्तों आई होप कि हमारे वीडियो आपको कफी वता पसंद आया होंगे दोस्तों इसे प्लीज लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को दोस्तों जरूर सबस्क्राइब करें